Hello friends, welcome to the study point. आज का हमारा विषय है रस। रस की परिभाषा। रस का शाब्दिक अर्थ है आनंद। काव्य को पढ़ने या सुनने से जिस आनंद की अनुभूति होती है उसे रस कहा जाता है। रस को काव्य की आत्मा भी कहा जाता है। आचार्य विश्वनाथ के अनुसार वाक्यम रसात्मक काव्यम, अर्थात रसात्मक वाक्य को ही काव्य कहते हैं। रस के अंग। रस के चार अंग होते हैं। पहला विभाव, दूसरा अनुभाव, तीसरा संचारी भाव, चौथा स्थायी भाव। रस के प्रकार। रसों की संख्या नौ है, जिन्हें नवरस कहा जाता है। मूलतः रसों की संख्या भी नौ है, लेकिन आचार्य ने दो और भावों वात्सल्य और भगवत विषयक रति को स्थायी भाव की मान्यता दी है। स्थायी भावों की संख्या ग्यारह तक पहुंच जाती है। तदनुरूप रसों की संख्या भी ग्यारह तक पहुंच जाती है। अब हम पढ़ेंगे कौन से रस का कौन सा स्थायी भाव है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में रस और स्थायी भाव के एक या दो प्रश्न अवश्य ही पूछे जाते हैं। श्रृंगार रस का स्थायी भाव है रति, प्रेम। हास्य रस का स्थायी भाव है हास। करुण रस का स्थायी भाव है शोक। रौद्र रस का स्थायी भाव है क्रोध। वीर रस का स्थायी भाव है उत्साह। अद्भुत रस का स्थायी भाव है विस्मय या आश्चर्य। वीभत्स रस का स्थायी भाव है जुगुप्सा और घृणा। भयानक रस का स्थायी भाव है भय। शांत रस का स्थायी भाव है निर्वेद और शम। वात्सल्य रस का स्थायी भाव है वात्सल्य। भक्ति रस का स्थायी भाव है भगवत विषयक रति और अनुराग। विशेष हिंदी में रस की संख्या नौ है। वात्सल्य रस को दसवां एवं भक्ति रस को ग्यारहवां रस माना जाता है। अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे please like, share and subscribe करें। घर पर रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।